हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Tanfac इंडस्ट्री के बारे में। ये जो Tanfac इंडस्ट्री का स्टॉक है वो एट प्रेजेंट ट्रेड कर रहा है 1998 पे और ये मार्केट कैप है कंपनी का 1993, तो स्मॉल कैप ग्रुप की कंपनी है और करंट प्राइस जो अराउंड 2000 है, 52 वीक्स का हाई है 2779 और लो है 875। सो अपने 52 वीक हाई से अराउंड स्टॉक अभी 25 टू 30% करेक्ट होके ट्रेड कर रहा है। स्टॉक का पी है 32, इंडस्ट्री पी 34.6। सो उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा इसको सस्ता कह सकते हैं, बट ठीक है, ना ज़्यादा महंगा है तो ना सस्ता है, ठीक है। आर ओ सी 47 का, आर ओ ई 34 का है। अगर इनके साथ ये पी देखें तो ठीक है, अच्छा है, बहुत अच्छा नहीं कहूँगा बट अच्छा है, क्योंकि ये ग्रोइंग कंपनी है और बहुत कंसिस्टेंटली ग्रो कर रही है। तो ऐसे केस में ऐसी कंपनी आपको चीप वैल्यूएशन पे मिले वो काफ़ी मुश्किल है, या तो आप बहुत लक्की हो कि आपको जब इसमें करेक्शन आए उस वक्त आप इसको करो, या अदरवाइज यूजुअली ये थोड़ी थोड़ी सी एक्सपेंसिव चलती हैं। ऑल्दो अभी एक्सपेंसिव हुआ नहीं है, एवरेज प्राइस पे ही अवेलेबल है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो वो है 0.33% and dividend pay out 11.6%। Company dividend देती है। इसके अलावा इंटरेस्ट कवरेज है वो 97.3 है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0 है। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, कोई डेट है नहीं। मार्केट कैप टू सेल्स 5.1 है। आ, ये भी यही शो कर रहा है कि कंपनी अंडर वैल्यूड नहीं है, ठीक एवरेज वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। और E V by EBIT 23 का है, सेम चीज़ यही बता रही है। पेग रेशियो 0.77 है। ये ज़रूर बताता है कि कंपनी जिस हिसाब से ग्रो कर रही है उसके हिसाब से अभी भी यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अभी ज़्यादा महंगा हुआ नहीं है। स्टिल यहाँ पे ग्रोथ के ऑप्शन है, प्राइस रन करने का चांस है, तो बाई किया जा सकता है। प्रमोटर होल्डिंग 51.8 है, अच्छा है, वो 50 ठीक है, कई बार कम होता है तो भी ठीक होता है, देखना पड़ता है अदर और इन्वेस्टर कौन है इसमें। F I I D I I की कोई होल्डिंग नहीं है। 3 ईयर का एवरेज पी देखो तो 18 है, तो स्टॉक काफ़ी चला है अभी। ऑब्वियसली लास्ट 1 ईयर में जो मार्केट रन हुआ उसके साथ ये भी चला है। रिजर्व 198 करोड़ के हैं, डेट है नहीं, कैश इक्विवेलेंट 13 करोड़ का है। कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी करती क्या है? बेसिकली ये इनकॉर्पोरेट तो 1972 में हुई थी। अभी रिसेंटली इसको अनुपम रसायन ने इन्होंने उसका एक्विजिशन किया, उनके साथ ये अभी जॉइंट वेंचर के रूप में काम करती है। मेनली ये hydro sulphuric acid and fluoric acid chemical sector की कंपनी है, तो ये बनाने का काम करती रही। इसमें ये मार्केट लीडर है ये हाइड्रोफ्लोरिक एसिड में, और इसका जो बिजनेस है ये अराउंड 12-13 कंट्री में एक्सपोर्ट करती है। आ, ये देखिए यहाँ पे 38 ईयर का ऑपरेशनल एक्सपीरियंस है कंपनी का। 12 कंट्री में अपने केमिकल्स को ये एक्सपोर्ट करती है और इसमें जो हाइड्रोफ्लोरिक एसिड में मार्केट लीडर है ये सबसे ज़्यादा। और इसमें देखिए आगे पढ़ेंगे, चलो आगे अपन इसके बारे में बात करेंगे कि इसके जो रेवेन्यू ग्रोथ दे सक देख सकते हो F Y twenty one, twenty two, twenty three में कंटिन्यूसली अच्छे से ग्रो किया है। और ये इसके जो मैनेजमेंट है वो भी अच्छा है काफ़ी, लाइक ये मरियम पल्लवी बलदेव आई ए एस, और इसके बाद ये रिटायर्ड आई ए एस शिवरामन, तो इसको देख के लगता है कि एक वेल एजुकेटेड एंड मतलब मैनेजमेंट वेल क्वालिफाइड मैनेजमेंट है, तो वो चीज़ भी आपको एक अच्छा कॉन्फिडेंस देती है। फिर आ जाते हैं अपन कंपनी के, ये फाइव ईयर का चार्ट है। देखिए कंपनी का स्टॉक कंटिन्यूसली यहाँ पे ग्रो कर रहा है। ये अगर इसमें देखें अभी वन ईयर के चार्ट पे, तो ये प्राइस का चार्ट है जो 50 डे मूविंग एवरेज पे यहाँ पे सपोर्ट लेता था। अभी स्टॉक इसको ब्रीच करके नीचे आया। अब ये 200 डे मूविंग एवरेज जो है, ये जो ग्रे लाइन है उसको ब्रीच किया, फिर वापस इसके ऊपर आ गया है। यहाँ पे पीई का चार्ट देखें तो पीई का चार्ट फाइव ईयर का तो छोड़ो, अभी थ्री ईयर में देखते हैं। ये अभी अराउंड फोर्टी का हाईएस्ट पीई बना है, अभी थर्टी टू का पीई पे ट्रेड कर रहा है। ईपीएस भी ग्रो कर रहा है। तो मैंने ये पहले ही बता दिया आपको, स्टॉक एवरेज वैल्यूएशन पे है, बहुत सस्ता भी नहीं है तो महंगा भी नहीं है, ठीक है। आ, फिर इसके पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो कंपनी डेट फ्री है, बहुत अच्छा साइन है। प्रॉफिट ग्रोथ है फोर्टी वन परसेंट का है, प्रॉफिट ग्रोथ फोर्टी वन और पी उसके थर्टी टू ठीक है, अच्छा लगता है वहाँ पे। और कंपनी का good return on equity R O E की बात करें थर्टी सिक्स परसेंट है, तो R O E thirty six and P thirty two justified है, ठीक है। अब फिर आ जाते हैं, ये पीयर कंपैरिजन करते हैं सेक्टर की अदर कंपनी से। ये केमिकल सेक्टर की कंपनी है, तो इसमें देखिए टॉप का जो मार्केट लीडर पीडीलाइट, एस आर एफ है या दीपक नाइट्रेट है, इन सब का पी देखिए आप, इनके कंपैरिजन में देखोगे तो ये अभी थर्टी टू आपको ज़्यादा नहीं लगेगा। और इनके कंपैरिजन में आप कंपेयर करिए कि कंपनी का जो खुद का आर ओ सी कैसा है, इसका फोर्टी सेवन है कंपनी का, और ये आर ओ ई थर्टी फोर का है। किसी भी कंपनी का आर ओ ई इतना नहीं है, ना ही आर ओ सी इतना है। और अगर थ्री ईयर का एवरेज देखोगे वो भी इसमें भी ये टॉप में है। और पेग रेशियो इनके देखिए, पेग रेशियो इनके ज़्यादा है, इसका पेग रेशियो कम है, तो उस हिसाब से ये कंपनी सस्ते वैल्यूएशन पे लगेगी कंपेयर टू द सेक्टर. फिर क्वार्टरली रिजल्ट देख लेते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट में कंपनी लास्ट क्वार्टर में ऑब्वियसली थोड़ा लॉस हुआ है इसको। दिसंबर क्वार्टर में 99 थे, मतलब ये जस्ट वन ईयर बैक का जो दिसंबर उस इसके कंपैरिजन में अभी 88 करोड़ का रेवेन्यू था, तो वो डिक्रीज हुआ। और यहाँ पे भी देखिए प्रॉफिट 16 था, वहाँ से 10 हुआ है, तो ये डेफिनेटली डिक्रीज हुआ, ईपीएस भी ड्रॉप हुआ है। और इसीलिए स्टॉक अभी करेक्ट होके आपको ये twenty five thirty percent correct होके अवेलेबल है, मिल रहा है इस रेट पे। बट आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखिए, यहाँ से 2012 से कंटिन्यूसली इनका प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है। यहाँ पे अभी देखिए 148 कोविड के बाद, देन 320, 375, यहाँ पे उतना डेल्टा कम हो गया, मतलब रेट ऑफ ग्रोथ कम हो गई है डेफिनेटली रेवेन्यू में। और यहाँ पे बट ये देखिए 17 था यहाँ पे profit after tax, then 53 crore का, फिर 56 एंड फिर सिक्सटी टू का, तो थोड़ा स्लो तो हुआ, बट लास्ट वन ईयर में केमिकल और टू ईयर में सारे केमिकल सेक्टर ने अंडर परफॉर्म किया है, और इसीलिए यहाँ पे अभी स्पेस दिखता है कि ये सेक्टर आपको रिटर्न दे सकता है।
फिर आ जाती है बात सेल्स ग्रोथ की। कंपनी देखिए इसमें यहाँ पे सेल्स ग्रोथ की बात करें तो 20 परसेंट का ट्रेलिंग 12 मंथ पे। बाकी अदर कंपनीज में देखना यहाँ पे सेल्स मोस्ट ऑफ में ग्रो की नहीं है, कईयों में नेगेटिव में गए हैं जो अच्छी कंपनी, फिर भी इसने एटलीस्ट कुछ सेल्स ग्रोथ दिया और उस प्रॉफिट ग्रोथ भी दिया इसने 52 परसेंट। यहाँ पे भी अदर इसी सेक्टर की अगर mid cap small cap company को देखो, बहुत अच्छी कंपनीज ने भी प्रॉफिट ग्रोथ नहीं दिया है। चाहे इसमें आप बात कर सकते हो आर्केन केमिकल का हो, चाहे इसमें ट्रांसपेक हो जो स्मॉल कैप ग्रुप या मिड कैप में है उनसे कंपेयर करें तो, बट इसने यहाँ पे भी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। और इसीलिए यही एक स्टॉक है जो केमिकल सेक्टर से होके भी लास्ट वन ईयर में ऑलमोस्ट 92 परसेंट के रिटर्न दिए हैं, क्योंकि इसने ग्रोथ शो की है यहाँ पे, तो इसीलिए इसका पोटेंशियल आगे मुझे ज़्यादा दिखता है। कंसिस्टेंट ग्रोइंग कंपनी है, आर ओ ई देख सकते हो थर्टी सिक्स थर्टी फोर का अच्छा आर ओ ई है कंपनी का। कंपनी के ऑब्वियसली रिजर्व्स कंटिन्यूसली ग्रो कर रहे हैं। कंपनी ने लंबे टाइम से कोई अपनी स्टॉक होल्डिंग कम की नहीं है। उसके बाद में बोरोइंग जीरो, अभी डेट फ्री कंपनी है, कोई बोरोइंग नहीं है, जो भी आपको एक अच्छा कॉन्फिडेंस देती है। इसके बाद में कैश फ्लो पे आ जाते हैं। ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कैश फ्लो कंपनी का कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, लास्ट वन ईयर का छोड़ दीजिए, उसमें देख लेते हैं ऑपरेटिंग एक्टिविटी में देखिए ये रिसीवेबल नेगेटिव, पेएबल पॉजिटिव, अच्छा है ये भी। इसके बाद में ऑपरेशन से कंटिन्यूसली ग्रोथ हो रही है twenty seven, thirty five, seventy seven, eighty. अगर इसमें आ जाते हैं इसके बाद में इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कंपनी जो भी आता है उसको यहाँ पे देखिए फिक्स्ड एसेट भी परचेज किए इन्होंने। इसके बाद में यहाँ पे इन्होंने इन्वेस्टमेंट जो भी होता है इन्वेंट्री के लिए इनको रॉ मटेरियल वो सारा बाई किया, इसलिए इन्होंने कुछ सेल किया, पर जितना सेल किया उससे ज़्यादा ही बाइंग किया, मतलब कंपनी रेगुलर इन्वेस्ट करके बिजनेस पे फोकस्ड है। फाइनेंसिंग एक्टिविटी से देख सकते हो कोई बोरोइंग नहीं किया लास्ट टेन ईयर में, कोई डेट नहीं है कंपनी पे। रीपेमेंट जो पुराना कोई डेट था उसको सारा पे करके अभी डेट फ्री हो गई है। इंटरेस्ट डिविडेंड डिविडेंड भी अभी लास्ट दो ईयर से कंपनी थोड़ा डिविडेंड देना भी शुरू किया है। इसके बाद आते हैं डेटर डेज 49 के हैं, डेज पेबल 78 है, इनकी बजाय ये कम है, अच्छा साइन है। और कैश कन्वर्जन साइकिल का पीरियड देखिए 60, ठीक है, जल्दी दो महीने में कैश कन्वर्जन हो जाता है, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं वर्किंग कैपिटल डेज की, वो भी 46 है। आर ओ सी देखिए thirty five, thirty seven, sixty seven, forty eight, अच्छा है। इसके बाद आ जाते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ा ही रहे हैं, कम नहीं कर रहे, जो कि एक अच्छा साइन है यहाँ पे, ये देखिए। इसके बाद में डी आई आई का कोई होल्डिंग नहीं है। पब्लिक पब्लिक में कुछ रिनोन नेम है जो आपको कॉन्फिडेंस देंगे यहाँ पे। एक रिसेंटली लास्ट क्वार्टर में मधुलिका अग्रवाल, इन्होंने 1.8 परसेंट स्टेक उठाया है। आशीष कचोलिया जी हैं, उनका 1.19 है। और सुंदर वंजा सुंदर है, ये ये भी काफ़ी मतलब बड़े इन्वेस्टर है जो इनका भी वन पॉइंट ज़ीरो नाइन। तो ये चीज़ आपको कॉन्फिडेंस देती है कि जब बड़े इन्वेस्टर आते हैं स्टॉक को बाई करते हैं और वहाँ से इनफैक्ट स्टॉक करेक्ट हुआ। अभी देख लेते हैं कंपनी के टेक्निकल्स पे कि कब बाई किया जा सकता है। तो अभी ये टेक्निकल्स में मैं मंथली सपोर्ट की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर इन्वेस्टमेंट की बात होती है मैं हमेशा मंथली सपोर्ट देखता हूँ, एटलीस्ट नेक्स्ट वन ईयर का प्लान करके आप चलते हो। मंथली चार्ट है जिसपे स्ट्रॉन्ग बाई सिग्नल है। क्यों क्यों है ऐसा? ये सारे इसमें आर एस आई स्टोकेस्टिक है, एम ए सी डी, सब इनके बेसिस पे यहाँ पे पॉजिटिव बाइंग सिग्नल है। सपोर्ट देखिए, सपोर्ट के पास बाई करना होता है। सपोर्ट वन आ रहा है फिबोनाची में 2050 का, सेकंड था वन हंड्रेड नाइन्टी, उन्नीस सौ सत्ताईस का और यहाँ पे सत्ताईस सौ अट्ठाईस। स्टॉक एग्जैक्टली यहाँ से, और ये देखो क्लासिक में सेम है ये, ये और ये क्लासिक का एस टू, इसका एस थ्री। तो यहाँ से स्टॉक ने एग्जैक्टली रिबाउंड लिया और वहाँ से चलना शुरू हुआ। अगर अपन इसको देखें कैंडल स्टिक पैटर्न में, ये देखिए वीकली चार्ट है, ये 50 वीक्स का एवरेज है, मूविंग एवरेज है, और उसमें यहाँ पे कितने पिछले नौ आठ नौ दस जो ये वीक की वीकनेस के बाद यहाँ पे परफेक्ट यहाँ पे क्या बना है, एक बुलिश हैमर बना है, जो अब ये अब इस लेवल पे इसको बाई किया जा सकता है। स्टॉप लॉस आप 1750 का रख सकते हो। टारगेट ये तीन महीने अगर आप स्विंग ट्रेड के हिसाब से देखते हो, अदरवाइज मुझे ये लॉन्ग टर्म के लिए भी आ, ये स्टॉक अच्छा लगता है जिसमें इसको होल्ड किया जा सकता है। वैसे बाई होल्ड सेल का कोई रिकमेंडेशन है नहीं, आप अपना ड्यू डिलीजेंस करिए, उसके हिसाब से जो डिसीजन लेना हो लीजिए। Thank you.